हेलो दोस्तों, वेलकम ऑल। हाँ दोस्तों, MPNHM CHO का आपका सेकंड मेरिट लिस्ट जारी हो गया है। एंड दोस्तों, एक रिजल्ट में एक बहुत सी एक अजीब चीज़ सामने आई है कि EWS कैंडिडेट्स की जो सीट्स थी दोस्तों वुमेन कैटेगरी की, वो पूरी वुमेन्स वुमेन को जितनी क्वालिफाइड थी लड़कियां, जितनी क्वालिफाइड फीमेल थी, सबको सीट्स मिल गई। एंड फिर भी सीट्स खाली रह गई तो वुमेन की सीट्स मेल कैटेगरी को दी दे दी गई। ठीक है, वो उनका रूल है। तो बहुत सारे ओबीसी कैंडिडेट्स मुझे कमेंट कर रहे हैं कि सर ऐसा क्यों कि EWS कैंडिडेट का कॉमन मेरिट रैंक तेरह हज़ार तक सिलेक्शन हो गया है, बट ओबीसी के अच्छे कैंडिडेट्स जो बहुत इंटेलिजेंट है, जिनका 600-700 मेरिट रैंक था, उनका भी नाम मेरिट लिस्ट में नहीं आया। तो ऐसा क्यों हो रहा है ओबीसी कैंडिडेट्स के साथ? तो दोस्तों, मैं कास्ट बेस्ड डिस्कशन नहीं करूँगा, मैं आपको जस्ट एक बेसिक आइडिया दे देता हूँ कि क्या हुआ है इस रिक्रूटमेंट में। ठीक है, जो ऑफिशियल रिलीज़ हुआ है वही मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए दोस्तों, थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाएगा क्या हुआ है एक्चुअली, क्या बोला है जो हमारे एनएचएम, MPNHM के हेड्स हैं उन्होंने क्या बोला है, अथॉरिटीज़ ने क्या बोला है इस चीज़ पे। तो थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आगे की वीडियोज़ के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं स्क्रीन पे ये है वैकेंसी टेबल जो कि आपने बहुत बार देखी है। तो यहाँ पे कैंडिडेट्स का ये बोलना था कि सर ये ओबीसी ओबीसी कैंडिडेट्स को तो सिर्फ छः परसेंट सीट्स दे दी गई, आप 27% छोड़ो 14% तो देनी थी, ठीक। एंड EWS कैंडिडेट्स का जहाँ पे सिर्फ एंड सिर्फ 10% होना था, 10% मतलब दो सौ अस्सी सीट्स होना था, उन्हें छः सौ बासठ सीट्स दे, छः सौ बावन सीट्स दे दी गई। तो ऐसा ये डिफरेंस क्यों हुआ? ठीक है, ये इतना दोस्तों ऐसा नहीं है कि सिर्फ ओबीसी कैंडिडेट्स का ही लॉस हुआ है, यहाँ पे सीधे सीधे अनरिजर्व कैंडिडेट्स का भी लॉस हुआ है, क्योंकि EWS को सीट ज़्यादा मिल गई तो वो जो ओपन सीट्स थी वो भी कम हो गई। ठीक, अभी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जो ये डिस्कशन हुआ था, एक इशू भी रेज हुआ था कि ओबीसी, कुछ ओबीसी कमिटीज़ है जो वहाँ पे गई थी, उन्होंने रिपोर्ट किया था एनएचएम में कि ये ऐसा भेदभाव क्यों। तो उन्होंने ये बोल के स्पष्टीकरण दिया कि ये वैकेंसीज बैकलॉग वैकेंसी है। ठीक है, अब बैकलॉग वैकेंसी बोल के उन्होंने स्पष्टीकरण दिया। बैकलॉग वैकेंसी में ये होता है कि पिछले रिक्रूटमेंट में जिस कैटेगरी से जितनी वैकेंसीज बचेगी उतनी वैकेंसीज अगली रिक्रूटमेंट में उसी कैटेगरी में डाल दी जाएगी। तो उनका बोलना था कि पिछले रिक्रूटमेंट में EWS कैटेगरी से छः वैकेंसी बची थी तो हमने EWS को छः सौ बावन दे दी। पिछले वैकेंसी के हिसाब से ओबीसी के 189 बची थी तो 189 दे दी। साथ ही साथ पहला कारण ये है। दूसरा कारण ओबीसी का कट ऑफ ज़्यादा जाने का कारण ये है दोस्तों, देखो दोस्तों, या तो केस सॉल्व हो जाए या तो फेवर में चले जाए या अगेंस्ट में चले जाए, दोनों दोनों चीज़ों में नुकसान है। देखो दोस्तों, यदि ये वैकेंसी जैसे अभी स्थगित है, क्योंकि आपको पता है हाई कोर्ट का रिजल्ट इतना जल्दी नहीं आना है, सुनवाई होती रहेगी होती रहेगी एक साल दो साल, एंड उसके बाद पॉसिबिलिटी है कि ये वैकेंसीज अगले रिक्रूटमेंट में आ जाए, इस रिक्रूटमेंट में नहीं आए। तो क्या होगा दोस्तों, ये वैकेंसीज जो है वो मतलब काम की नहीं रही। या तो यदि ओबीसी के फेवर में चली जाती तो ओबीसी के काम में आ जाती, ओबीसी के फेवर में नहीं जाती तो ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाती, ठीक। बट कुछ भी नहीं हो पाया, मतलब जो बोलते हैं ना बीच में लटक गए, ना इधर के ना उधर के, यही हुआ है ये 441 वैकेंसीज के साथ। तो यदि हाई कोर्ट का फैसला आते आते एक डेढ़ साल हुआ तो पॉसिबल है कि यहाँ की वेटिंग लिस्ट से उठाएंगे, बट ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि ये अगले रिक्रूटमेंट में ऐड कर दी जाए 441 वैकेंसीज। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे रिक्रूटमेंट लाना ना एक थोड़ा सा पॉलिटिकल एजेंडा भी होता है, इलेक्शन के आसपास रिक्रूटमेंट ज़्यादा आते हैं। जैसे अभी मध्य प्रदेश में हमारा इलेक्शन होने वाला है, ठीक है, एक डेढ़ साल में, तो वो उस टाइम पे वापस से रिक्रूटमेंट आना शुरू होंगे, ठीक। तो मैं आपको ध्यान से आपको एक, एक चीज़ बता दूं कि कास्ट वाइज फाइट नहीं करना है हमको, क्योंकि दोस्तों किसी भी कास्ट का गलती नहीं है, ना EWS का गलती है ना ओबीसी का गलती है, ठीक है। बट ये जो एनएचएम ने रिलीज़ किया है तो कोई कास्ट हम मतलब हम आ, कास्ट वाइज यहाँ पे डिस्कशन करने नहीं आए, बट मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ इन कारणों से, दो कारण बता दिए। यदि ये 441 वैकेंसी ओबीसी के खाते में जाती तो ओबीसी का कट ऑफ भी निश्चय ही कम आ जाता, कम चले जाता, क्योंकि दोस्तों जो हाई रैंकर्स होते हैं ना वो बहुत कम ही होते हैं। जैसे ही आपकी 400 वैकेंसी ऐड होती तो ओबीसी की भी कट ऑफ 2000 2500 रैंक तक आ जाता, कॉमन मेरिट रैंक तक। बट यहाँ पे ये वैकेंसीज दोस्तों चली गई है, बहुत बहुत कम वैकेंसीज बची है। तो आप देख सकते हैं कि जुलाई सेशन में ओबीसी के बाद सिर्फ अराउंड 110 वैकेंसीज थी, 110 112 वैकेंसीज, ठीक। तो 112 वैकेंसीज में कितना ही कट ऑफ जाएगा, बहुत कम कैंडिडेट्स है ना, तो इसलिए थोड़ा सा कट ऑफ हाई गया है। ये दो रीज़न है दोस्तों, एक रीज़न ये 441 वैकेंसी, दूसरा रीज़न ये एनएचएम ने जैसा बोला है कि ये बैकलॉग वैकेंसी। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स ये भी बोलेंगे कि सर नोटिफिकेशन में तो ये लिख दिया था कि ये नई वैकेंसीज है, नया रिक्रूटमेंट है, बट बाद में उन्होंने स्पष्टीकरण दिया जब ओबीसी के कुछ ग्रुप्स वहाँ गए थे और उन्होंने डिस्कस किया एनएचएम ने, तो उन्होंने एक पेपर, मैंने पेपर रिलीज़ का एक वीडियो भी अपलोड किया था आपके लिए, उस पेपर रिलीज़ में उन्होंने अपनी गलती मानी और बोला कि वो गलती से हमने अपडेट कर दिया था, ये बैकलॉग वैकेंसीज ही है।
तो दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप इन प्रॉब्लम्स में ना पड़ें, आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए, क्योंकि कास्ट बेस्ड हमको लड़ाई नहीं करनी है, ठीक है। जो होना है वो आगे से डिसाइड हो रहा है, मगर आप अपनी प्रिपरेशन आगे कर सकते हैं, आगे एग्जाम्स में फॉर्म डालते रहिए, U P P S C, U P C H O, Maharashtra C H O and जो भी नो, आगे नोटिफिकेशंस आते हैं मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म करता रहूँगा। आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए, इन सब चीज़ों में अपनी प्रिपरेशन ख़राब ना करें दोस्तों, अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू रखें एंड अपना सिलेक्शन ले लें। आज नहीं तो कल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। यदि यहाँ पे आपका सत्तर नंबर आ गया है दोस्तों, एम पी सी एच ओ में सत्तर नंबर आ गया है, तो डेफिनेटली आपकी स्टाफ नर्स में भी सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं, स्टाफ नर्स में पूरी वैकेंसीज कैटेगरी वाइज मिली है, वहाँ पे बैकलॉग वैकेंसीज नहीं है, वो फ्रेश वैकेंसीज हैं, तो वहाँ सभी को इक्वली जितना परसेंटेज ऑफ रिजर्वेशन है उसके हिसाब से वैकेंसीज मिली है दोस्तों, ठीक है। तो आप अपना मोटिवेशन ना लूज़ करें, ना ही झगड़ा लड़ाई झगड़ा करें, बस प्रिपरेशन करते जाएं एंड डेफिनेटली आपको सक्सेस मिल जाएगा। ऑल द बेस्ट दोस्तों।